नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Gold MCX की। दोस्तों, अभी आपकी आपकी स्क्रीन पे ये Gold MCX का चार्ट है जिसमें मैंने पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को लगाया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही और अभी जो करंट लाइव मार्केट चल रहा है, इसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में, आने वाले सेशन में वो कौन से प्राइस लेवल हैं जो इसमें सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम करेंगे और उन्हें देखते हुए हमारा आगे का क्या व्यू है, क्या हमें बाइंग करनी चाहिए या सेलिंग करनी चाहिए या वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड में एंटर करने से पहले। तो आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे Gold MCX का चार्ट। दोस्तों, जो मार्केट की वीकली ओपनिंग हुई है वो MCX पे अगर हम बात करें तो एक फ्लैट ओपनिंग है, बहुत ज़्यादा नहीं है ये, मेरे ख्याल से बीस तीस रुपये से गैप अप ओपनिंग रही है और मार्केट ने अभी थोड़ा सा पॉजिटिव जोन में ही अपने आप को होल्ड किया हुआ है। ये पॉजिटिव जोन कितना स्ट्रांग बन के रह सकता है उसको लेकर अभी हम थोड़ा देख रहे हैं। साथ ही साथ इन चीज़ों पे ध्यान रख रहे हैं कि क्या वो लेवल ब्रेक हो पाते हैं जो इसमें स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, या फिर डाउन साइड में वो लेवल ब्रेक होंगे जो इसमें एक सपोर्ट का काम कर रहे हैं। तो उन सब चीज़ों के लिए अभी थोड़ा सा रिव्यू कर लेते हैं चीज़ों को। वीडियो ये ज़्यादा लंबा नहीं होने वाला क्योंकि लेवल्स में कोई बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं है और ट्रेंड में भी अभी तक कोई खास चेंज नहीं आया। मंडे है, अगर बहुत ज़्यादा गैप अप ओपनिंग या गैप डाउन ओपनिंग होती तो मेरे ख्याल से और थोड़ी चीज़ें देखने की ज़रूरत पड़ सकती थी। यहाँ पर हम देख रहे हैं मार्केट में इस तरीके का एक ट्रेंड है जो अभी एक साइडवेज ट्रेंड को एक्सटेंड कर रहा है। और आगे चलते हैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे। यहाँ पर भी मार्केट में जिस तरीके का ये ट्रेंड है, इस कंसोलिडेशन एरिया को मार्केट ने अभी तक होल्ड किया हुआ है। ये कंसोलिडेशन एरिया मार्केट में जिस साइड ब्रेक करेगा उसके बाद थोड़ा सा हम चीज़ों को रिव्यू करने की कोशिश करेंगे। अभी तो फ़िलहाल ये इसी रेंज में है और ये ब्रेक हो भी सकता है, ठीक है। ब्रेक होने के बाद मार्केट उस डायरेक्शन को कंटिन्यू करेगा, इस चीज़ के भी कोई बहुत स्ट्रॉन्ग साइन नहीं है। लेवल्स का ध्यान रखना है, ठीक है। और आगे चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम में। देखिए, ये टाइम फ्रेम सारे इसलिए डिस्कस हो रहे हैं कि हमें थोड़ा ये कंफर्म रहे कि मार्केट किस तरीके से हमें शो हो रहा है किस टाइम फ्रेम में, ठीक है। कई बार क्या होता है, हम सिर्फ पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को देखते हैं और बाकी जगह एक निगेटिव साइन दिख रहा होता है, तो वो चीज़ें कंसिडर करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। मार्केट नीचे आया, यहाँ पर कंसोलिडेशन, अब आगे देखते हैं और आगे चलते हैं चार घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि क्या व्यू नज़र आ रहा है। मार्केट में क्रैश, बाइंग और ये धीरे धीरे एक डाउन साइड डिप और नीचे रिकवरी और मार्केट यहाँ पर होल्ड होता हुआ हमें नज़र आ रहा है। ये एक कंसोलिडेशन एरिया है। ये कंसोलिडेशन एरिया अभी तक जो क्रिएट हो चुका है, देखिए यहाँ से अगर हम स्टार्ट करें, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है। इन सब में एक तरीके का ये पैटर्न इन्वॉल्व है कि मार्केट में लोअर हाइज क्रिएट हो रहे हैं, तो कहीं ना कहीं मार्केट एक फ्रेश हायर हाई के लिए वेट कर रहा है और अपने ट्रेंड में थोड़ी सी जान डालने की कोशिश करेगा। <clears throat> थोड़ा सा और आगे चलते हैं डेली टाइम फ्रेम में। यहाँ पर अगर हम देखें बाइंग डाउन साइड और फिर मार्केट नीचे, ये रिकवरी, ये तीसरा दिन है मार्केट का कि ये इस रेंज को होल्ड करने की कोशिश कर रहा है। ज़रूरी नहीं है कि आज ऐसा ही रहे कि मार्केट पूरे दिन इसी रेंज में रहे, हो सकता है कि ब्रेकआउट दिखा दे ऊपर की साइड या फिर मार्केट नीचे की साइड जाने की कोशिश करे। अब वापस चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ जो आज के हमारे लेवल्स हैं उन्हें हम डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ जो पोजीशन लेवल जो हमने पहले से डिस्कस किए हैं उन्हें हम ध्यान में रखेंगे। तो सबसे पहला लेवल जो इम्पोर्टेंट है वो है 46,280। ये पहला लेवल है जो यहाँ पर है। इसके ब्रेक होते ही मार्केट में थोड़ा सा वीकनेस के चांसेस बढ़ने लगेंगे। बहुत ज़्यादा कंफर्म नहीं है, पर फिर भी इस चीज़ के इंडिकेशन तो रहनी चाहिए कि मार्केट इस साइडवेज ट्रेंड को ब्रेक करके थोड़ा सा सेलिंग प्रेशर की तरफ ज़्यादा फोकस करेगा। नेक्स्ट जो लेवल है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो कौन सा है? फोर्टी सिक्स थाउजेंड, ओ सॉरी, forty five thousand nine hundred fifty, ये नेक्स्ट प्राइस है। फोर्टी सिक्स थाउजेंड के जस्ट नीचे ये ब्रेक हो जाता है तो मार्केट में जो भी ऊपर जाने की एक्सपेक्टेशन अभी तक बनी हुई है वो सारी ख़त्म हो जाएंगी और मार्केट में चांसेस बहुत ज़्यादा ये बनने लगेंगे कि नीचे को एक ब्रेकडाउन मार्केट दिखा देगा और प्राइसेस नीचे मूव करेंगे। अभी फ़िलहाल आगे देखते हैं। देखिए यूएसडी आईएनआर अभी भी एक इम्पोर्टेंट फैक्टर बना हुआ है गोल्ड के लिए, और ऊपर में जो लेवल है डाउन साइड में यही दो लेवल्स हैं जो अभी हमने डिस्कस किए। ऊपर में जो लेवल रहेंगे 46,900 बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है। इसका ब्रेक होना मतलब गोल्ड में एक अच्छी स्ट्रेंथ आना, और इसके बाद 48,300, ठीक है। तो ये दो लेवल्स हैं जो ऊपर में इंपॉर्टेंट है। 46,900 यहाँ ब्रेक हो जाएगा, इसके नीचे अगर मार्केट रहता है तो मेरे ख्याल से आपको ये चीज़ अपने ध्यान में रखने की ज़रूरत है कि 46,900 ब्रेक नहीं हो रहा है या हो चुका है या सस्टेन कर रहा है, ठीक है। दोनों चीज़ों में मार्केट का 46,900 के ऊपर सस्टेन करना ज़रूरी है। सस्टेन करता है तो और ज़्यादा अपसाइड रैली पॉसिबल है इसमें, और अगर नहीं करता तो मार्केट में यहीं कहीं से और थोड़ा सा एक अपसाइड दिखा के मार्केट अपने आप को आ, एक रिवर्सल दिखाने की शायद कोशिश हो सकती है, ठीक है। प्रोबेबिलिटी कम बन रही है, पर ऐसी कोशिश की पॉसिबिलिटी अभी भी हम रख सकते हैं। तो ये था मेरा Gold MCX पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहें मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।